Hi guys, welcome to MBA Pathshala. मेरे Youtube Channel MBA Pathshala पर आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग averages को कंटिन्यू करेंगे। This is our fourth session on averages guys. ये हमारा फोर्थ session है averages के ऊपर, ठीक है। इससे पहले हमारे तीन सेशंस हो चुके हैं। So this session is very helpful for the aspirants who are targeting CAT, XAT, IIFT, SNAP, NMAT, TISS, CMAT, CET, IPMAT and CLAT, campus placement exams and all aptitude exams. जितने भी हमारे aptitude exams होते हैं उन सभी के लिए सेशंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब तक की तीन क्लासेस में मैंने आप लोगों को averages के कुछ टाइप्स कवर कराए हैं और आज की क्लास में हम लोग कुछ और टाइप्स कवर करेंगे। इससे पहले मैं आप लोगों को बताऊं, अगर आप लोगों ने हमारा Telegram Channel, जो कि हमारा ऑफिशियल Telegram Channel है MBA Pathshala, अगर वो ज्वाइन नहीं करा है तो आप लोग उसको ज्वाइन कर लेना। MBA Pathshala is the official Telegram channel, ठीक है। एंड अगर आप लोगों ने हमारा Youtube Channel सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो के लिंक को मैक्सिमम शेयर कर देना, ठीक है। तो बच्चे आज की क्लास शुरू करते हैं एक बहुत ही प्यारे कॉन्सेप्ट के साथ। एक अच्छा सा कॉन्सेप्ट है, एक क्वेश्चन की क्वेश्चन देके मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। पहले मैं आपको क्वेश्चन दे देता हूं, ठीक है। So this is the question. Actual में इस तरह के क्वेश्चंस में होता क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूं पहले, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस में होता क्या है, जैसे हमें कुछ लोगों का एवरेज वो दे के रखेगा कि कुछ लोगों का एवरेज इतना है, फिर बोलेगा कि यार एक आदमी और आ गया, उसकी वजह से हमारा एवरेज इतना इंक्रीज हो गया, तो आ, बताओ हमारा अब नया एवरेज कितना होगा या जो आदमी आया है उसका वेट कितना है। तो इस तरह के क्वेश्चंस हमसे वो पूछ लेता है, ठीक है। सो ये दोनों तरह के क्वेश्चंस हम लोगों को मतलब आने चाहिए, ठीक है। इसके लिए क्वेश्चन देता हूं मैं आप लोगों को, फिर आप लोग उसको ट्राई करना। सेकंड थिंग is ये कि यार हमें दोनों ट्रेडिशनल अप्रोच भी सीखनी है, फिर हमें इसका shortcut भी सीखना है कि इसका shortcut क्या होगा, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है, यहां पर बोला जा रहा है the average weight of a class of 29 student is 40 KG, ठीक है। क्लास में 29 स्टूडेंट्स हैं, उनका जो एवरेज है वो 40 केजी है। If the weight of the teacher be included the average rises by 500 gram. 500 gram पता है कितना होता है? 0.5 केजी होता है। ये भी मैं आप लोगों को बता दूं, दिस इज 0.5 केजी, ठीक है। आधे केजी को तो हम लोग 500 ग्राम बोलते हैं। What is the teacher's weight, और यहाँ पे ठीक है, what is the weight of teacher आएगा, यहाँ पर आएगा what is the weight of teacher, weight of teacher, what is the weight of teacher, ये पूछा जाएगा हमसे कि टीचर का वेट कितना था, ये हमसे पूछा जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग ट्रेडिशनली कैसे करते थे, ठीक है। इनिशियली अगर मैं देखता हूं तो average weight of a class of 29 students, तो एवरेज हमें कितना दिया हुआ है, 40 केजी दिया हुआ है। हम लोगों को पता है बचपन से कि एवरेज क्या होता है। Average is nothing sum of all observations upon total number of observation. Average is nothing sum of all observations upon total number of observations. तो average is given as 40 KG, average हमें कितना दिया हुआ है, 40 केजी दिया हुआ है। तो sum of all 29 students, sum of all 29 students को मैं S29 से डिनोट कर रहा हूं। And how many students are there, 29 students are there. ये बात समझ में आ गई आप लोगों को, ठीक है। तो यहां से sum of weight of all 29 students कितना आ जाएगा, 40 इंटू 29।
ठीक है, this is the value of S twenty nine. अब हम लोगों को क्या बोला जा रहा है, if the weight of the teacher भी इंक्लूडेड, यदि हम लोग टीचर का वेट भी इंक्लूड कर लेते हैं तो जो हमारा एवरेज है वो 500 ग्राम से इंक्रीज हो जाएगा। 500 ग्राम बोलो या 0.5 केजी बोलो, बात एक ही है। यानी कि अगर हम लोगों ने टीचर का वेट इंक्लूड कर लिया, ठीक है, तो टीचर का वेट इंक्लूड करने के बाद हमारा एवरेज कितना हो जाएगा? एवरेज का फॉर्मूला तो यही होता है ना, average is equals to sum of all observations upon total number of observation. तो हमारा एवरेज पहले 40 था, 40 पे वो 0.5 केजी इंक्रीज हो गया। So this will become our new average. 500 gram है ये और ये केजी में, तो मैंने इस ग्राम को भी केजी में कन्वर्ट कर लिया विच इज 0.5 केजी। तो this becomes our new average and average is nothing sum of all observations, यानी कि 29 स्टूडेंट्स का वेट कितना था, S29 था, sum of weight of all 29 students, and teacher के वेट को मैं TW से डिनोट कर लेता हूं, this is the weight of teacher. And कितने कितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन अब मेरे कितने हो गए हैं, 29 स्टूडेंट्स और एक टीचर, मेरे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने हो गए अब 30 हो गए। ये बात भी आप लोगों को समझ में आने लगी होगी, ठीक है। सो बच्चे इधर हो जाएगा 40.5, इधर हो जाएगा 40.5, है ना, 40.5 हो गए, मैंने इसको गलत लिख दिया, ठीक है, दिस इज 40.5 है ना, 40.5, ये 30 इधर आएगा, चलेगा, उधर हो जाएगा sum of weight of all 29 students plus teachers weight. क्या इसका वैल्यू मुझे गिवन है, दिस इज 40 into 29, 29 into 4 कितना होता है 116, सो दिस इज 1160, दिस इज 1160। इसको मल्टीप्लाई करके कितना आएगा, आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 1160 आएगा। तो 16 1160 KG is the weight of all 29 students, ठीक है। 40.5 इंटू 30 करना है जरा, ठीक है, 40.5 इंटू 30 करना है। वैसे 40.5 क्या होता है अगर हम बोले तो, this is 81 by 2, this is 81 by 2, ये हमारे पास 81 बाई 2 है, हम इसको 30 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसको उड़ाया तो यहाँ पर 15 आएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, कितना आएगा हमारे पास 80 को, 80 का 10 टाइम्स कितना आएगा, 810 आता है, और 80 का 81 का 5 टाइम्स कितना होता है, देखो 80 का 10 टाइम्स इसको ऐसे कर लो, 80 मैं ऐसे मल्टीप्लाई कर लेता हूं ओरली, ठीक है, आप लोग भी थोड़ा ऐसे किया करो। 81 इंटू 10 कितना आएगा, 8 1 10, 81 इंटू 5 कितना होता है, 405 होता है, ये पता होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। इन दोनों को अगर मैं ऐड करूंगा 8 और 4 12, 1215 आ जाएगा, आ जाएगा ना, यस। तो मुझे नहीं लगता किसी बच्चे को यहाँ पे समझ कोई दिक्कत होगी, ठीक है। So this is 1215 minus S twenty nine इधर आ जाएगा, एस ट्वेंटी नाइन का वैल्यू कितना है, डबल वन सिक्स जीरो, तो डबल वन सिक्स जीरो इधर आ गया, उधर क्या बचा, वेट ऑफ टीचर। तो वन टू वन फाइव में से यदि मैं double one six zero minus कर दूंगा तो वेट ऑफ टीचर कितना आएगा, वेट ऑफ टीचर कितना आएगा हमारे पास, फिफ्टी फाइव केजी आएगा, and which is in option D. So this is my answer, ये मेरा आंसर है, ठीक है। This one is a very nice question. दो बार हम लोगों को फॉर्मूला लगाना था, average is sum of all observations upon total number of observation. पहले हम लोगों ने इन एवरेज 29 स्टूडेंट्स का जो एवरेज था वो हमें 40 दिया हुआ था, तो average is 49, 40, sum of weight of all 29 students is denoted by S twenty nine, total number of observations कितने हैं 29, इसको इधर मल्टीप्लाई करा तो sum of weight of all 29 students कितना आ गया, double one six zero. Now again जो हमें कंडीशन दी थी, यदि टीचर का वेट हम लोग इंक्लूड कर लेते हैं तो हमारा जो एवरेज है वो 0.5 केजी से इंक्रीज हो जाएगा। सो हमारा एवरेज 0.5 केजी से इंक्रीज हो गया, यानी कि 40 प्लस 0.5, 40.5 हो गया। Average is nothing sum of all observations, तो sum of weight of all 29 students plus weight of teacher is TW. But अब नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने हो जाएंगे, 30 हो जाएंगे। 29 स्टूडेंट्स थे और एक टीचर था, 30 हो गए। इधर इसको मल्टी मल्टीप्लाई किया, ये आ गया, ठीक है। फाइनली सॉल्व करके हमारे पास वेट ऑफ टीचर कितना आ गया हमारे पास, 55 केजी। 1215 में से अगर 1160 जाएगा, ठीक है। तो this is the traditional approach, मतलब क्लास सिक्स का बच्चा भी इस क्वेश्चन को ऐसे डील करने वाला है जैसे हम लोगों ने डील किया है, ठीक है। बट क्लास सिक्स के बच्चे में और जो बच्चा किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को टारगेट कर रहा है उसके अप्रोच में डेफिनेटली कोई ना कोई डिफरेंस होना चाहिए। तो वो डिफरेंस क्या होगा मैं आप लोगों को बता देता हूं, ध्यान से सुनना मेरी बात जरा, ठीक है, ध्यान से सुनना। अगर मैं एग्जाम में होता मैं इस क्वेश्चन कैसे करता, अब जो मेरा shortcut है वो जरा समझने की कोशिश करना, और ये shortcut आपका सिर्फ मैं एक क्वेश्चन में नहीं, अगले दो से तीन क्वेश्चंस में यही shortcut अप्लाई करूंगा इसको करने के लिए। आपको पता था इनिशियली we have 29 students, हमारे पास 29 स्टूडेंट्स थे और जो उनका एवरेज था बच्चे वो कितना था, 40 केजी था। अगर आप लोगों को पता हो 29 स्टूडेंट्स का जो एवरेज था वो 40 केजी था। थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दूं, इधर मैंने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस लिखी है, इधर जो मैंने लिखी है वो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस लिखी है, और इधर मैंने क्या लिखा है, एवरेज लिखा है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? इधर मैंने क्या लिखी है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, इधर लिखा मैंने एवरेज। आप लोगों को मैं एक बात और बताना चाहूंगा, एवरेज होता है sum of all observations upon total number of observations. तो जो डिवाइड में आता है ना, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस जो डिवाइड में आता है उसको हम लोग इधर लिख रहे होते हैं, ठीक है। तो 29 लोगों का जो एवरेज है वो 40 केजी है। अब टीचर को भी यदि हम लोगों ने इंक्लूड कर लिया तो 29 स्टूडेंट्स थे और टीचर को भी यदि हम लोगों ने इंक्लूड कर लिया तो 29 प्लस 1 कितना हो जाएगा, 30 हो जाएंगे। 29 प्लस 1 कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। हाँ या ना, जरा मुझे बताओ। 30 लोगों का एवरेज कितना हो गया हमारे पास, 0.5 से एवरेज इंक्रीज हो गया, तो it will becomes 40.5 KG. मुझे जरा ये बताओ, यहां तक की बात समझ में आती है क्या? 29 स्टूडेंट्स का जो एवरेज है वो 40 केजी है। हम लोगों ने क्या किया, टीचर का वेट भी इंक्लूड कर लिया, तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस 30 हो गए, 30 लोगों का एवरेज इतना है। यहां तक की बात समझ में आ रही है? थोड़ा सा फोकस करना है आप लोगों को, ये बताना है कि 29 से 30 कितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस इंक्रीज हुए हैं। एक नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन इंक्रीज हुआ है, और ये एक कौन है? ये एक कौन है? टीचर ही तो है। ये एक कौन है? टीचर ही तो है। तो जो मेरा shortcut है ना, जो मेरा shortcut है वो पता आपको क्या बताएगा? जो ये बंदा इंक्रीज हुआ है, जो बंदा इंक्लूड किया गया है ना, उसका वेट बताएगा कि उसका वेट कितना था। तो shortcut क्या होता है, इधर आप लोग ध्यान से देखेंगे, इधर कितना इंक्रीज हुआ, प्लस वन हुआ। आप लोग इधर देखेंगे ध्यान से, आप लोग इधर देखेंगे, इधर ध्यान से कितना हुआ, 0.5 केजी का इंक्रीमेंट हुआ। ठीक है, आपको कुछ नहीं करना, डायगोनली मल्टीप्लाई करना है। आप लोगों को क्या करना है, इस प्लस वन का मल्टीप्लाई, इस प्लस वन का मल्टीप्लाई तो करना है 40.5 से, और इस 29 का, इस 0.5 केजी का मल्टीप्लाई करना है 29 से। गेटिंग माय पॉइंट? इधर प्लस वन से इंक्रीज हुआ, इस प्लस वन का मल्टीप्लाई तो करना है 40.5 से, इधर 0.5 केजी का इंक्रीमेंट हुआ, इसका मल्टीप्लाई करना है 29 से। इधर जो इंक्रीज हो रहा है उसका मल्टीप्लाई इस नीचे वाले से, इधर जो इंक्रीज हो रहा है उसका मल्टीप्लाई इस ऊपर वाले से। This is the shortcut. ठीक है, कैलकुलेशन आपकी खत्म ही हो जाएगी। और हमारा जो shortcut है क्या बताने वाला है आप लोगों को, जो बंदा आया है उसका वेट। ठीक है, अगर वेट है, कभी एज होता है, कभी कुछ होता है, ठीक है, वो तो डिपेंड करेगा। तो यहां पर जो वेट ऑफ टीचर आ जाएगा, weight of the teacher, weight of the teacher पता है कितना आएगा, इनको मल्टीप्लाई कर लेना बस, कुछ नहीं आएगा। वन का मल्टीप्लाई करो 40.5 से तो 40.5 आ जाएगा। 0.5 का मल्टीप्लाई करो 29 से तो 0.5 का मल्टीप्लाई अगर 29 से करोगे ये 14.5 आएगा। इन दोनों को ऐड करने में हम लोग एक्सपर्ट हैं। This is nothing, 55 KG is the weight of the teacher. So मुझे ये बताओ, ये ट्रेडिशनल अप्रोच अच्छी है या ये shortcut अप्रोच अच्छी है? ठीक है, मैं अगर एग्जाम में होता तो मैं शायद इसको ऐसे कर रहा होता। अभी हम लोगों ने पहली बार किया है, हो सकता है हमें ये चीजें थोड़ी लेंदी लग रही हो या थोड़ा लग रहा हो कि यार बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। ये वाकई बहुत बड़ा shortcut है और आप विश्वास नहीं करोगे, कैट जैसे एग्जाम में इस पे, इसके बेसिस पे क्वेश्चंस आए हुए हैं। ठीक है, कैट 19 का एक क्वेश्चन है, ठीक है, इसके बेसिस पर आया हुआ क्वेश्चन है वो। ठीक है, मैं इसी shortcut से वो क्वेश्चन डील कराता हूं। मतलब जब भी कोई एक बंदा ऐड होगा तो उस ऐड हुए वाले बंदे का वेट कितना है हम लोग निकाल सकते हैं। कल को एज होगा तो हम उसकी एज निकाल सकते हैं। दोबारा बताता हूं, 29 स्टूडेंट्स का एवरेज कितना था, 40 केजी था। If the weight of the teacher is included then the average increase by 0.5 kg। तो एवरेज पहले 40 था, ये 40.5 हुआ, 29 पे प्लस वन टीचर भी इंक्लूड हो गए तो 30 नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हो गए। अब आपको क्या करना है, इधर वन का इंक्रीमेंट हुआ, इस वन का मल्टीप्लाई इससे करना है तो इट बिकम्स 40.5। इधर 0.5 का इंक्रीमेंट हुआ, इसका मल्टीप्लाई 29 से करना है तो 29 into 0.5 is 14.5, इन दोनों को ऐड कर लेना 55। तो ये 55 क्या है, जो बंदा इंक्लूड हुआ था उसका weight. So this is the weight of the teacher, this is the weight of the teacher. I hope यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। और this one is a very easy question. तो there are two ways, this one is traditional approach and this is the shortcut approach, जो मैं होता तो यूज करता। आगे बढ़ते हैं जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन में इसको अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। यहां पर देखते हैं जरा क्या बोला जा रहा है। The average runs scored by a batsman who has played 52 innings. ठीक है, अब इस क्वेश्चन में मैं उसी shortcut से डील करूंगा। ठीक है, आप चाहो तो ट्रेडिशनली कर लेना, ट्रेडिशनली करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मैं तो shortcut से करूंगा। एवरेज रन, देखो जरा ध्यान से पढ़ो, average runs scored by a batsman who has played 52 innings increased by 1 after an inning of 126 run. After an inning of 126 run, यानी कि वो एक इनिंग 126 रन की है। Find the average run of the batsman before this inning. ठीक है, इस इनिंग से पहले बैट्समैन का एवरेज कितना था ये मुझसे पूछा जा रहा है। ठीक है, average run scored by a batsman who has played 52 inning. ठीक है, तो सबसे पहले मुझे बताओ, ठीक है, सबसे पहले मुझे ये बताओ आप लोग, ठीक है, हाँ, who has played 52 inning increased by 1 after an inning of 126 run. ठीक है, find the average run of the batsman before this inning. इस इनिंग से पहले उसका एवरेज कितना था। ठीक है, मुझे सबसे पहले बताओ, इनिशियली हमारे पास नंबर ऑफ इनिंग्स कितनी थी? Average runs scored by a batsman who has played 52 innings. एक बैट्समैन ने 52 इनिंग्स खेली है, ठीक है, तो उसका जो एवरेज है वो एक रन से इंक्रीज हो गया जब उसमें 126 रन की इनिंग हम लोगों ने इंक्लूड कर ली। तो पहले तो मेरा पॉइंट ये है यहां पर, ठीक है, कि ये जो 126 रन की इनिंग है, ये जो हमारे पास 126 रन की इनिंग है, इसको 52 में इंक्लूड है या 52 से एक्सक्लूडेड है। ठीक है, तो क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़ो। Average runs scored by a batsman who has played 52 innings, जिसने 52 इनिंग्स खेली है, ठीक है, उसका जो एवरेज है वो इंक्रीज हो जाता है एक रन से यदि हम उसमें 126 रन की एक इनिंग ऐड कर लेंगे। तो पहले मान लेते हैं उन 52 इनिंग्स का, ठीक है, 52 इनिंग्स का जो उसका एवरेज था मान लो वो ए था, क्योंकि वो हमें गिवन नहीं है, ठीक है, 52 इनिंग्स का जो उसका एवरेज था वो ए था। ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को? बात समझ में आ रही है? 52 इनिंग तक उसका एवरेज कितना था? ए था। ये बात को थोड़ा समझने की कोशिश करो। 52 इनिंग तक एवरेज कितना है? ए है। अब बोला जा रहा है आ, अब ये एवरेज जो ए है ये वन से इंक्रीज हो गया, कब? जब हम लोगों ने इसमें एक और इनिंग ऐड कर दी 126 रन की। तो ये these are number of observations ही तो हैं ये। इधर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस लिखा जाता है, उधर क्या लिखा जाता है, एवरेज लिखा जाता है, आप लोगों को पता होगा ये एवरेज है। अब जैसे हम लोगों ने इसमें एक और इनिंग ऐड कर दी, ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ इनिंग्स कितनी हो गई 53, और उधर मेरा एवरेज कितना हो गया ए प्लस वन, इधर मेरा एवरेज कितना हो गया ए प्लस वन। यही बोला जा रहा है क्वेश्चन में, average runs scored by a batsman who has played 52 innings increase by 1 after an inning of 126, ठीक है। Find the average runs of the batsman before this inning, यानी कि इस इनिंग से पहले उसका एवरेज कितना था पूछा जा रहा है। तो मैंने मान लिया उन 52 इनिंग्स में उसका जो एवरेज था वो ए था, 52 इनिंग्स में एवरेज कितना है, ए है। हम लोगों ने एक इनिंग और ऐड कर ली, यानी कि नंबर ऑफ इनिंग्स अब 53 हो गई, इसकी वजह से मेरा पहले वाला एवरेज 1 से इंक्रीज हो गया। ये बात आपको समझ में आ रही होगी। दोनों साइड इंक्रीमेंट देखो कितना हो रहा है। हो सकता है कल को डिक्रीमेंट भी हो, कभी कभी ऐसा होता है ना, कोई आदमी चला जाता है, तो वाले क्वेश्चंस भी हैं, करेंगे बाद में, ठीक है। इधर ये वन से इंक्रीज हुआ है, आपको कुछ नहीं करना, इस वन का मल्टीप्लाई तो करना है इससे, और इस वाले वन का मल्टीप्लाई करना है 52 से। तो वन का मल्टीप्लाई करो ए प्लस वन से तो इतना आएगा, और इस प्लस वन का मल्टीप्लाई करो 52 से तो प्लस 52 आएगा। और ये पता किसके इक्वल आएगा, ये पता तुम्हें किसके इक्वल आएगा, जो ये एक इनिंग ऐड हुई है ना, जो ये एक इनिंग ऐड हुई है, इस इनिंग के हमें नंबर ऑफ रन्स दिए हुए हैं, कितने थे 126। इस इनिंग में कितने रन की इनिंग थी, 126 रन की इनिंग थी। तो इसीलिए मैं इसको इक्वेट कर रहा हूं 126 से, इसलिए मैं इसको इक्वेट कर रहा हूं 126 से। अब जरा देख लो इधर कितना आ गया हमारे पास, ये ए प्लस वन प्लस 52 53 हो जाएगा। 126 में से 53 माइनस कर देना, डेट्स it. आपको करना क्या है, ए का वैल्यू कितना आ जाएगा, 126 में से 53 माइनस कर देना, तो 6 में से 3 गए तो 3 आएगा, 12 में से 5 गए 7, 73। तो ए का वैल्यू आ रहा है 73, और A was the average before this inning. इस 126 वाली इनिंग से पहले हमारा ए ही एवरेज था, उसका वैल्यू कितना आया, 73 आया। तो our answer is 73 which is in option B, जो कि ऑप्शन बी में है। So this was the shortcut, ये तो हमारा shortcut है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर हमें समझ में नहीं आया ये, हमें तो ट्रेडिशनल अप्रोच समझ में आती है। तो वो बच्चे पता कैसे करते हैं, let the average be A, number of score और सम ऑफ रन्स ऑफ 52 इनिंग्स, एस 52 से डिनोट कर रहा हूं बाय 52, यहां से एस फिफ्टी टू का वैल्यू कितना आएगा, फिफ्टी टू ए आएगा। बात बोलो जरा, ये बात समझ में आ रही है क्या? फिर हमारा जो एवरेज था वो ए वन से इंक्रीज हो गया, it will becomes A plus one, और इनिंग्स, नंबर ऑफ इनिंग्स हमारे फिफ्टी थ्री हो गई। Sum of runs of till sum of runs till fifty two inning is S fifty two plus एक सौ छब्बीस रन की हमने एक इनिंग और ऐड कर ली। इसका वैल्यू अपन लोगों को पता है फिफ्टी टू ए है। इधर आ जाओ जरा, ये आ जाएगा फिफ्टी थ्री ए। ये ट्रेडिशनल अप्रोच बता रहा हूं, ये ट्रेडिशनल अप्रोच है। इसका वैल्यू कितना है, फिफ्टी टू ए। इसका वैल्यू कितना है, एस फिफ्टी टू का वैल्यू फिफ्टी टू ए है ना, तो यहां पर फिफ्टी टू ए पुट कर दो। This is fifty two A plus one twenty six. इसको इधर माइनस कर देना ए, और इधर आ जाएगा one twenty six minus fifty three which is also seventy three. तो ए का वैल्यू सेवेंटी थ्री आ गया, यानी कि average before this one twenty six inning was seventy three. ठीक है, दोनों तरह से हमारा आंसर सेम आ रहा है। इसमें हमारी थोड़ी सी कैलकुलेशन हो जाती है और यहां पर हमारी कैलकुलेशन थोड़ा कम होती है, इन दोनों में डिफरेंस है। ये तो बड़ा इजी मेथड है जो मैंने आप लोगों को बताया है। फिफ्टी टू इनिंग तक एवरेज हमारा ए था, जैसे ही एक इनिंग और ऐड हो गई, ये जो एक इनिंग ऐड हुई है इसमें वन ट्वेंटी सिक्स रन बनाए, इसलिए मैंने लास्ट में इसको वन ट्वेंटी सिक्स से इक्वेट किया था। जैसे आप ऐसे मान लो, इसको तो फिर Solve किया, इधर वन का इंक्रीमेंट हुआ, इसका ए प्लस वन से मल्टीप्लाई किया, इधर प्लस वन का इंक्रीमेंट हुआ, इसका मल्टीप्लाई फिफ्टी टू से किया, plus one into A plus one इतना आया, one into fifty two fifty two आया, बराबर वन ट्वेंटी सिक्स। ए का वैल्यू यहां से कितना आ गया, सेवेंटी थ्री आ गया। मेरी बात सुनो जरा ध्यान से, मैं आपको बताता हूं यार, आप लोगों को ना, मतलब आप ऐसे ट्रीट करो, हो सकता है कल कोई माइनस भी हो जाए, हो सकता है कि कल कोई माइनस हो जाए, ठीक है, मैं आपको माइनस वाला क्वेश्चन भी करा दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो माइनस वन लेंगे, वही काम करेंगे, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब बहुत सारे बच्चे मुझसे क्लास में जब मैं इस क्वेश्चन को कराता हूं तो पूछते हैं, सर यहां पर वन ट्वेंटी सिक्स आपने क्यों लिखा? यार एक्चुअल में जो ये एक इनिंग हम लोगों ने ऐड करी है ना, ये जो एक इनिंग हम लोगों ने ऐड करी है, इस एक इनिंग में उस बैट्समैन ने वन ट्वेंटी सिक्स रन बनाए थे। ये तो वही वाली बात हो गई ना पिछले क्वेश्चन की तरह, यानी कि जो नया बंदा आ रहा है उसका वेट ऑलरेडी दिया हुआ है, जो नया बंदा आ रहा है उसका वेट ऑलरेडी दिया हुआ है, तो उसके वेट को इक्वेट करेंगे ना फिर, मतलब कोई ना कोई एक ना एक वेरिएबल तो रहेगा। यहां पर वेरिएबल क्या था, एवरेज था। यहां पर जो नया इनिंग था उसमें टोटल रन कितने बनाए वो वेरिएबल नहीं था, यहां पर वेरिएबल था कि हमारा एवरेज कितना था, this was the variable term here, ठीक है। सो दोनों क्वेश्चंस डिफरेंट है। पिछले वाले क्वेश्चन में जो नया बंदा आया था उसका वेट निकालना था, इस वाले क्वेश्चन में जो एक इनिंग ऐड हुई है उसके रन तो दे रखे हैं, बट हमें पहले वाला एवरेज निकालना है। लास्ट क्वेश्चन में एवरेज गिवन था, इनिशियल एवरेज भी फाइनल एवरेज भी, ठीक है। अब जैसे हम लोग थर्ड क्वेश्चन करते हैं, थर्ड क्वेश्चन हमारा बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है इस सेम कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। हाँ जरा देखो, this is our question number thirteen है वैसे एवरेज का, एवरेज का क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एक बार इसको देखो जरा, रीड करो, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है गाइस, ठीक है। मैं अपनी हर क्लास में इस क्वेश्चन को कराता हूं, पता है आपको।
Average of 42 innings, average of 42 innings of a batsman, average of 42 innings, 42 innings of a batsman is 30 run. तो number of innings, number of innings, number of innings और यहां पर एवरेज, यहां पर एवरेज, नंबर ऑफ इनिंग्स हमारे पास कितनी है, 42 है, और इन 42 इनिंग्स में हमारा एवरेज कितना है, 30 रन है। ये बात ध्यान रखना। If maximum and minimum two innings are excluded, excluded का मतलब है हटाना, then average of remaining 40 innings is 28 runs. भाई there are 42 innings, in 42 innings में कोई एक इनिंग तो ऐसी होगी ना जिसमें उसने सबसे ज्यादा रन बनाए होंगे, तो मैक्सिमम रन वाली इनिंग है वो। इन 42 इनिंग्स में, इन 42 इनिंग्स में एक इनिंग तो ऐसी होगी ना जिसमें उसने सबसे कम रन बनाए होंगे। इन 42 इनिंग्स में एक इनिंग तो ऐसी होगी ना जिसमें उसने सबसे कम रन बनाए होंगे, तो वो हमारी मिनिमम रन वाली इनिंग है। तो यदि मैं इन दोनों इनिंग्स को हटा देता हूं, इन 42 इनिंग्स में से मैंने मैक्सिमम रन वाली इनिंग भी हटा दी, मैंने मिनिमम रन वाली इनिंग भी हटा दी, तो 42 में से यदि मैंने दो इनिंग्स हटा दी तो 40 इनिंग्स बची मेरे पास, बची मेरे पास 40 इनिंग्स। उन 40 इनिंग्स का जो हमारे पास एवरेज है वो 28 रन है। तो 42 इनिंग्स का एवरेज 30 था और फिर हमारे पास 40 इनिंग्स का एवरेज हमारे पास कितना है, 28 रन है। बताओ जरा, if the difference of maximum and minimum innings is 100 run, maximum and minimum innings का जो डिफरेंस है, ठीक है, मतलब मैक्सिमम इनिंग में उसने जितने रन बनाए थे माइनस कर देते हैं मिनिमम इनिंग में उसने जितने रन बनाए थे, इन दोनों का जो डिफरेंस है ना बच्चे वो 100 है। इन दोनों का डिफरेंस कितना है, 100 है, ये हमें गिवन है। तो हमें बताना क्या है, find the run in maximum and minimum inning, यही बताना है कि मैक्सिमम इनिंग में कितने रन बनाए थे और मिनिमम इनिंग में कितने रन बनाए थे, उन दोनों का डिफरेंस 100 है, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, इनिशियली देयर वर 42 इनिंग्स, फिर 42 में से दो इनिंग्स हटा दी तो 40 इनिंग्स बची। 42 इनिंग्स का एवरेज 30 था, इन 40 इनिंग्स का एवरेज 28 है। तो देखते हैं यहां पर कितना कम हुआ है, कम हुआ ना, देखो माइनस टू हुए, इधर भी कितना हुआ, माइनस टू हुआ। ध्यान रहे इस माइनस टू का मल्टीप्लाई इससे करना है, तो माइनस टू इंटू ट्वेंटी एट आएगा हमारे पास माइनस फिफ्टी सिक्स। इस माइनस टू का मल्टीप्लाई करना है इससे, माइनस टू इंटू फोर्टी टू आएगा minus eighty four. And this is the, ये, ये किसके इक्वल आएगा, ये किसके इक्वल आएगा दोनों का, वो जो दोनों इनिंग्स कम हुई है ना उनका sum, sum of maximum inning, maximum run बनाए थे जिस इनिंग में वो, प्लस जिस इनिंग में उसने मिनिमम रन बनाए थे, मैक्सिमम प्लस मिनिमम इनिंग का से सम है।
Minus fifty six minus eighty four ये हमारे पास कितना है, 140 आया। आप बोलोगे सर माइनस का क्या करोगे, माइनस को हम लोग निग्लेक्ट कर देंगे। ये माइनस क्यों आया? क्योंकि हम लोगों ने यहां पर नंबर ऑफ इनिंग्स कम करी है। पिछले दो क्वेश्चन पे माइनस आया ही नहीं था। पिछले दो क्वेश्चन में माइनस इसलिए नहीं आया था क्योंकि हमारी इनिंग्स इंक्रीज हो रही थी, 52 से 53 हुआ, प्लस वन हुआ। उससे पिछले क्वेश्चन में देखो जरा, 29 से 30 हुआ, प्लस वन हुआ। तो ये पहला क्वेश्चन ऐसा है जिसमें क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है। तो अगर चीजें कम होंगी ना तो माइनस में आएगा, लास्ट में उस माइनस को जाके आप निग्लेक्ट कर दोगे। तो ये आया हमारे पास माइनस वन फोर्टी, माइनस को मैंने निग्लेक्ट कर दिया तो वन फोर्टी। तो 140 is the sum of maximum run inning plus minimum run inning. ठीक है, ये बताओ जरा, यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आ रही है क्या? I hope ये समझ में आ गया होगा। So this is our first equation, ये मेरा फर्स्ट इक्वेशन है, ये मेरा सेकंड इक्वेशन है। ठीक है, ध्यान से देख लो, कुछ भी नहीं करा मैंने। 42 इनिंग्स का एवरेज 30 है, 40 इनिंग्स का एवरेज 28 है। इधर माइनस टू हुआ, इधर भी माइनस टू हुआ। इस माइनस टू का मल्टीप्लाई 28 से माइनस फिफ्टी सिक्स, इस माइनस टू का मल्टीप्लाई 42 से minus eighty four, minus one forty minus neglect किया। ये जो आ रहा है ये क्या आ रहा है, sum of run of maximum and minimum inning, maximum और मिनिमम इनिंग का सम है ये, ठीक है। सो दिस इज 140। तो मैक्सिमम नंबर्स, मैक्सिमम इनिंग और मिनिमम इनिंग का जो सम है वो 140 है, उन दोनों का डिफरेंस 100 है। तो क्या मैं इनको सॉल्व नहीं कर सकता क्या? अभी मैंने क्या फाइंड किया है, maximum inning plus minimum inning में जो उसने दोनों में रन बनाया 140 है, दोनों का डिफरेंस कितना है, हम्म, दोनों का डिफरेंस कितना है, दोनों का डिफरेंस कितना है, 100 है। ठीक है, तो आपको करना क्या है, इन दोनों को क्यों नहीं हम सॉल्व कर पा रहे, इन दोनों को हम क्यों नहीं सॉल्व कर पा रहे? ऐसे दो नंबर, मुझे ऐसे दो नंबर बताओ जिनका सम तो 140 आए और उनका डिफरेंस 100 आए, या हम इनको ट्रेडिशनली सॉल्व करेंगे तो इनको ऐड करेंगे, इनको ऐड करेंगे मतलब प्लस मिनिमम से माइनस मिनिमम कट जाएगा, maximum inning plus maximum inning twice of maximum inning आ जाएगा। तो ट्वाइस ऑफ मैक्सिमम इनिंग किसके इक्वल आ जाएगा उधर, 240 के। तो यहां से मैक्सिमम इनिंग हमारे पास कितने रन की आ गई, 120 की। यदि मैक्सिमम इनिंग 120 की है तो 120 में कितना ऐड करूं जिससे 140 बन जाए, तो मिनिमम इनिंग मेरे पास कितनी आ गई, 20 रन की आ जाएगी। सो ये तो हमने इक्वेशन सॉल्व किया, बट लिटरली क्या इक्वेशन सॉल्व करने की जरूरत है यहाँ पर? कुछ भी नहीं है। दो ऐसे नंबर जिनको ऐड करके 140 आए और जिनको माइनस करके 100 आए, तो वो 120 और 20 ही है। तो मैक्सिमम इनिंग में उसने 120 रन बनाए थे और मिनिमम इनिंग उसकी 20 रन की थी, तो 120 और 20 मेरे आंसर है, 120 और 20 मेरे आंसर है। Find the run in maximum and minimum inning, 120 and 20। I hope ये समझ में आया होगा क्वेश्चन। तो हमने उसको अपने वाले shortcut से किया। आप इस क्वेश्चन को ट्रेडिशनली भी सॉल्व कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। You guys can also solve this question traditionally, but प्यारा क्वेश्चन था, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चे, ठीक है।
So this is my next question. अब ये बॉलर का एवरेज है, ठीक है। अच्छा मैं आपको बता दूं पहले ही, मैंने आप लोगों को पहले क्वेश्चन में बताया भी था, अगर आप लोगों को याद है, मैंने आपको बताया भी था, ये वाला क्वेश्चन था ना, हाँ, ये उसको shortcut से किया था। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस और एवरेज लिखा जाता है। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस एवरेज के फॉर्मूले में नीचे आता है, ये बात ध्यान रहे, ठीक है। जो चीज यहां पर नीचे आती है ना उसको हम इधर लिखते हैं, बस इस बात का ध्यान रखना। और जो भी बॉलर होता है ना, बॉलर, बॉलर का पता है एवरेज कैसे निकाला जाता है? बॉलर का एवरेज पता है कैसे निकाला जाता है? बॉलर का एवरेज यदि निकालना है तो एवरेज ऑफ बॉलर, बॉलर का एवरेज पता है कैसे निकाला जाएगा? उसने कितने रन दिए और कितने विकेट लिए, कितने रन दिए और कितने विकेट लिए। मान लो एक बॉलर ने थर्टी रन दिए, थर्टी रन पीटा गया उसको और उसने दो विकेट ले लिए, तो उसका एवरेज कितना आ गया? Fifty run पर विकेट, फिफ्टी रन पर विकेट उसका एवरेज आ गया। बात समझ में आई? फिफ्टी रन पर विकेट उसका एवरेज आ गया। तो बॉलर का एवरेज कैसे निकाला जाता है? Runs by wicket, runs by wicket, ऐसे उसका एवरेज निकाला जाता है। जो यहां पर डिनोमिनेटर में आता है ना, इस पे थोड़ा ध्यान देना है बस, क्योंकि उसको मैं कंपेयर करूंगा। तो विकेट्स पहले कितने लिए थे और यहां पर एवरेज। अब क्वेश्चन को आप लोग रीड कर लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहां पर बॉलर की बात की जा रही है। एक बात और मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, बॉलर का एवरेज जितना कम हो उतना अच्छा होता है। बॉलर जो होता है ना, उसका एवरेज जितना कम हो उतना अच्छा होता है। ये बॉलर जो है पंद्रह रन दे के एक विकेट ले रहा है, ये भी मेरी टीम का पार्ट है। और एक बॉलर और है जो दस रन दे के एक विकेट ले रहा है। तो इसमें से बेहतर परफॉर्मेंस पता किसकी है? जिसने दस रन दे के विकेट लिया है। अगर थोड़ा क्रिकेट देखा है कभी तो पता होंगी ये चीजें। तो बॉलर का अगर एवरेज इंप्रूव हो रहा है ना, तो it means minus one कर दो। एवरेज अगर इंप्रूव हो रहा है तो माइनस वन कर दो, यानी कि माइनस वन से इंप्रूव हुई ये चीज, ठीक है। इंप्रूव होने का मतलब है कि उसका एवरेज कम हुआ है। इंप्रूव का मतलब, इंप्रूवमेंट का मतलब तो यही होगा ना बॉलर के एवरेज में। तो यहां पर देखो जरा क्या बोला जा रहा है, if the bowling average of a bowler is 12.4, ठीक है, उसका एवरेज कितना था? 12.4 था। तो मान लो पहले वो डब्ल्यू विकेट लिए उसने, अब हमने विकेट्स तो हमें दिए नहीं, पहले कितने थे, मान लो पहले वो डब्ल्यू विकेट्स दे के उसका एवरेज कितना था? 12.4 था। He took five wickets, he took five wickets to 26 runs in his last match and his averages average improves by 0.4 run. अब एक्चुअल में क्या हुआ, उसने पांच विकेट लिए तो विकेट्स कितने हो गए, पहले डब्ल्यू विकेट्स लिए थे, पांच विकेट्स और ले लिए तो डब्ल्यू प्लस फाइव विकेट्स हो गए टोटल। उसका एवरेज इंप्रूव हो गया 0.4 से। एवरेज इंप्रूव होने का मतलब है इसको माइनस कर दो 0.4, इसमें से इसमें से 0.4 माइनस कर दो तो यानी कि कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा।
बॉलर का एवरेज इंप्रूव होने का मतलब है वो कम हुआ है। बॉलर के एवरेज में अगर इंप्रूवमेंट हुआ है तो वो कम हुआ है, ठीक है। तो डब्ल्यू विकेट देकर वो जब जब वो जब वो डब्ल्यू विकेट लेता था उसका एवरेज इतना था, आज उसने डब्ल्यू प्लस फाइव विकेट्स लिए तो उसका एवरेज इतना है। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस और एवरेज, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस और एवरेज। अब मैं इसको कंपेयर करूंगा अपने वाले फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। इधर कितना इंक्रीज हुआ, प्लस फाइव का इंक्रीमेंट हुआ। इधर कितना हुआ, जीरो पॉइंट फोर का डिक्रीमेंट हुआ। इसका मल्टीप्लाई किससे करते हैं, ट्वेल्व से करते हैं। इसका मल्टीप्लाई नीचे वाले से, twelve into five sixty. Zero point four का मल्टीप्लाई किससे करोगे, डब्ल्यू से, तो माइनस जीरो पॉइंट फोर डब्ल्यू। ये किसके इक्वल आएगा, ये किसके इक्वल आएगा, ये जो पांच ऐड हुए हैं, पांच विकेट्स जो उसने लिए हैं, ये कितने रन दे के लिए थे, कितने रन दे के लिए थे, 26 रन दे के लिए थे। सो दिस इज नथिंग, ये किसके इक्वल आएगा, 26 के इक्वल आएगा। इसको सॉल्व करोगे यहां से, इसको उधर लिया ना तो 34 आ जाएगा, 34 इज इक्वल्स टू आ जाएगा 0.4 डब्ल्यू, पॉइंट हटाना, नीचे 10 बढ़ाना, एंड इसको काट देना यहाँ पर two by five seventeen, W का वैल्यू आ जाएगा 85, डब्ल्यू का वैल्यू आ जाएगा 85। तो find the number of wickets before last match. तो लास्ट मैच में तो उसने पांच विकेट लिए थे, तो लास्ट मैच में उसके टोटल नंबर ऑफ विकेट्स कितने थे, लास्ट मैच तक उसके टोटल नंबर ऑफ विकेट्स कितने थे, डब्ल्यू प्लस फाइव। उससे पहले कितने विकेट्स थे उसके, डब्ल्यू। डब्ल्यू का वैल्यू कितना है, 85। तो 85 मेरा इस क्वेश्चन का आंसर है। ये बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन था इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, and 85 is the correct answer to this question. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन था ये, ठीक है। तो this one is also on the same concept, बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट पे बेस्ड था। You guys can also solve it traditionally, आप लोग इसको ट्रेडिशनल भी सॉल्व कर सकते हो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। एवरेज हमारा 12.4 था, पता नहीं हम लोगों ने कितने रन दिए थे पहले और हम लोगों ने डब्ल्यू विकेट्स लिए थे, एंड 12.4 था ये। एवरेज इंप्रूव हो गया बॉलर का, तो इंप्रूव हुआ 0.4 से, तो इसको कम कर देना, 12 एवरेज हो गया। रन हम लोगों ने पहले से कितने दे दिए, 26 ज्यादा दिए, और विकेट पहले से डब्ल्यू प्लस फाइव ले लिए। दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, इजिली सॉल्व हो जाएगा ये, कोई दिक्कत नहीं है। आर का वैल्यू 12.4 डब्ल्यू आ जाएगा, यहाँ पर पुट कर देना, ये डब्ल्यू में पूरा कन्वर्ट हो जाएगा, सॉल्व कर लेना, ऐसे डब्ल्यू का वैल्यू 85 आएगा। So this is our traditional method, ये हमारा ट्रेडिशनल मेथड है। तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को इस कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत होगी। बार बार ये एवरेज का फॉर्मूला लगाने से अच्छा है इनको जस्ट कंपेयर कर लो, ये आप लोगों ने एक नई चीज सीखी होगी, ठीक है। तो मैंने इसलिए चार क्वेश्चंस बैक टू बैक करा दिए इस पे। बाकी जब मैं प्रैक्टिस कराऊंगा ना एवरेज के क्वेश्चंस की, तब मैं इसको बहुत ज्यादा यूज करूंगा, ठीक है। तो इस सेशन में इतना ही था, अगला सेशन देखेंगे सेशन नंबर फिफ्थ, उसमें एवरेज के और भी क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है बच्चे। So do share these sessions, इन सेशंस को शेयर करो। सेशन के बाद देखने के बाद अपना वैल्यूएबल कमेंट जरूर दिया करो कि सर सेशन ऐसा लगा, ये चीज हम लोगों ने नहीं सीखी, ताकि मुझे पता लगता रहे कमेंट के थ्रू, ठीक है। क्लास में तो हम लोग वन टू वन बात कर लेते हैं, यहाँ तो कमेंट सेक्शन में हम लोग बात कर सकते हैं। शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Will see you in the next session. Thank you so much guys.
कीप स्टडिंग, ठीक है, पढ़ते रहो और मज़े करते रहो। मज़े भी बहुत ज़रूरी है लाइफ में, पता है आपको, ठीक है, क्योंकि एक मोटिवेशन बना रहना चाहिए लाइफ में, ठीक है, एक मोटिवेशन बना रहना चाहिए। कुछ भी करो लेकिन खुश रहो, ठीक है। चलिए बाय।